हेलो दोस्तों, Khan Medical Lecture चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे आपको cefakind tablet के बारे में, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ में ली जाने वाली एंटीबायोटिक tablet है। ये किस किस बीमारी में दी जाती है, डॉक्टर इसे किस किस बीमारी में देते हैं और कितनी डोज में देते हैं, सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट हैं, आप फार्मासिस्ट हैं या आप प्रैक्टिस करते हैं, मेडिकल स्टोर चलाते हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों देख सकते हैं आप cefakind। तो पहले हम cefakind के बारे में जान लेते हैं कि आखिर tablet क्या होती है। तो दोस्तों ये इस तरह की पैकेजिंग में आती है, जैसे कि आप देख सकते हैं, और ये cefakind 500 के नाम से ही मार्केट में आसानी से मिल जाती है। और इसके अंदर के अगर हम साल्ट की बात करें कि इसमें क्या कंटेंट होता है, क्या ड्रग होती है, तो इसके अंदर होता है cefuroxime 500 mg में, काफ़ी अच्छा साल्ट होता है ये। और ये एक एंटीबायोटिक ड्रग होती है, मतलब एंटीबायोटिक कैटेगरी की ड्रग होती है, और इसे Mankind pharmaceutical private limited company बनाती है। और इसके अगर हम प्राइस की बात करें तो फोर्टी रुपीज़ पर tablet के हिसाब से ही मिलती है, मतलब चालीस रुपये पर tablet के हिसाब से ही मार्केट में मिलती है। अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में, किस किस परेशानी में ये दी जाती है, किस किस बीमारी में दी जाती है। तो सबसे पहले जो परेशानी आती है वो आती है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मतलब पेशाब की नली में इन्फेक्शन। जब किसी भी व्यक्ति के पेशाब की नली में इन्फेक्शन हो जाता है, मतलब जैसे कि आप यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं, ये हमारी किडनी होती है और ये यूरेटर्स होते हैं, जो कि एक पाइप की तरह जो है हमारी किडनी से यूरिनरी ब्लेडर में जाते हैं, पेशाब की थैली में जाते हैं। यहाँ पर किडनी में या फिर यूरेटर्स में या फिर यूरिनरी ब्लेडर में कहीं भी अगर बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाता है, किसी भी वजह से इन्फेक्शन हो जाता है, तो उस कंडीशन में जो है इसको दिया जाता है। और इसकी अगर हम डोज की बात करें कि कितनी मात्रा में ये दिया जाता, दी जाती है tablet जब किसी को यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, तो अगर कोई एडल्ट है, जवान इंसान है, 18 साल से ऊपर है उसकी उम्र, तो वन tablet बीडी, मतलब एक tablet दिन में दो बार दे सकते हैं, मतलब एक tablet सुबह और एक tablet शाम। और अगर कोई बच्चा है, 10 साल का है, 12 साल का है, 15 साल का है, तो उसे हाफ tablet बीडी, मतलब आधी tablet दिन में दो बार, आधी सुबह और आधी शाम हम दे सकते हैं। तो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से रिलीफ मिल जाता है। फिर नेक्स्ट परेशानी आती है टॉन्सिल्स। आप देख सकते हैं टॉन्सिल्स, टॉन्सिल्स मतलब कन्वर आना। जब किसी के कन्वर आ जाते हैं, ये आप देख सकते हैं इमेज में किस तरह से ये बाहर निकल आते हैं, जिनमें काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है कन्वरों में। तो इन कन्वर की परेशानी में, टॉन्सिल्स की परेशानी में भी डॉक्टर इसको देते हैं। और इसकी डोज वही सेम रहती है। अगर एडल्ट है तो वन tablet बीडी, एक tablet दिन में दो बार, एक tablet सुबह और एक tablet शाम। और अगर चिल्ड्रन है, बच्चा है, तो हाफ tablet बीडी, आधी tablet दिन में दो बार, आधी सुबह और आधी शाम को। तो जो है टॉन्सिल से, कन्वर से रिलीफ मिल जाता है। फिर इसका नेक्स्ट काम आता है, नेक्स्ट यूज़ आता है लंग इन्फेक्शन, फेफड़ों में इन्फेक्शन। बहुत सारे लोगों के फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, फेफड़ों के अंदर पस भर जाती है या नमूनिया हो जाती है या ब्रोंकाइटिस हो जाती है, कोई सा भी इन्फेक्शन हो जाता है फेफड़ों के अंदर, तब भी इसको देते हैं डॉक्टर। और इसकी भी डोज जो है सेम ही रहती है, क्योंकि tablet सेम ही है ये। तो एडल्ट को वन टैबलेट बीडी, चिल्ड्रन को हाफ टैबलेट बीडी, मतलब हाफ हाफ टैबलेट दिन में दो बार दे सकते हैं बच्चे को। और इसके बाद हमारे नेक्स्ट परेशानी आती है स्टमक अल्सर, पेट में छाले। बहुत सारे लोगों के पेट में छाले हो जाते हैं किस खा लेने की वजह से या किसी और वजह से, किसी दवाई को के रिएक्शन की वजह से भी हो जाते हैं, या बहुत सारे कारण होते हैं जिसकी वजह से जो है पेट में छाले हो जाते हैं, जिसे हम पेप्टिक अल्सर के नाम से भी जानते हैं। जब ये पेप्टिक अल्सर हो जाते हैं तब भी डॉक्टर इसको देते हैं और इसकी डोज वही सेम रहती है। फिर इसका नेक्स्ट यूज़ होता है कंजक्टिवाइटिस में। कंजक्टिवाइटिस मतलब आँख आना। बहुत सारे लोगों की आँख आ जाती है, जैसे कि अभी पीछे बीमारी चली थी, आँख लाल पड़ जाती है, जिसमें क्या होता है कि हमारी जो आँख होती है इसमें कंजक्टिवा लेयर जो होती है इसमें इन्फेक्शन हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाती है, तो कंजक्टिवाइटिस हो जाती है। तो इस परेशानी में भी ये दी जाती है। इसकी भी डोज सेम रहेगी, एडल्ट को वन टैबलेट दिन में दो बार मतलब बीडी, और बच्चा है तो उसे हाफ टैबलेट दिन में दो बार दे सकते हैं। फिर लास्ट इसकी जो परेशानी में दी जाती है, डॉक्टर इसको यूज़ में लेते हैं, वो है हेड इंजरी। जब किसी का सर फट जाता है, स्टिचेस वगैरह लगते हैं, टाँके लगते हैं, बहुत ज़्यादा गंभीर चोट लग जाती है सर में, ज़ख्म बहुत बड़ा हो जाता है, तब भी इसको यूज़ में लेते हैं। तो दोस्तों इसके ये सारे यूज़ होते हैं। काफ़ी अच्छी एंटीबायोटिक टैबलेट होती है और काफ़ी कॉस्टली होती है ये। तो हम उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और आप जो है हमारी किसी भी वीडियो को देख के खुद से दवाई लेने का सेवन ना करें।